नमस्कार, एक बार फिर मैं शोभा अक्षर आप सबका THESUNDAYPOST में स्वागत करती हूँ। इस वक्त हम जहाँ पर खड़े हैं वो JNU है, जो आजकल छात्र संघ की शक्ति जो है उसके विवादों का एक गढ़ बना हुआ है और देश के लिए भी ये चिंता का विषय है कि यहाँ आए दिन हिंसा की झड़पें देखने को मिल रही हैं। 5 तारीख को दिन रविवार को यहाँ पर हिंसा हुई और इस हिंसा के बाद दोनों गुटों में, या कहें लेफ्ट या राइट या कहें abvp या लेफ्ट विंग के जो छात्र संगठन है उनके बीच ह-, झड़प हुई। जेएनयू के वाइस चांसलर एम जगदीश कुमार के अब, अ, रिज़ाइन की मांग की जा रही है और मुरली मनोहर जोशी जी ने भी, अ, भारतीय जनता पार्टी से एक ट्वीट करके उनके रिज़ाइन की मांग की है। फिलहाल मैं आपको दिखाती हूँ एक पोस्टर जिसमें साफ तौर पे लिखा हुआ है कि ये पोस्टर हिंदू सेना द्वारा लगाया गया है और इसमें लिखा हुआ है, आप जैसे देख सकते हैं, चीन समर्थक एसएफआई से JNU में शिक्षा के नाम पर अश्लीलता फैलाने वाले से आज़ादी, एसएफआई को बैन करें। बाकायदा इसमें नाम भी लिखा हुआ है surjeet yadav और उनका फ़ोन नंबर भी लिखा हुआ है। ऐसे ही कई पोस्टर्स हर जगह लगे हुए हैं। JNU कैंपस के हमने देखा करीब 2 किलोमीटर तक ये पोस्टर्स लगे हुए हैं कि हमें, अ, दलित के नाम पर, अ, गंदी राजनीति करने वाले लोगों से आज़ादी चाहिए या अंबेडकर के नाम पर राजनीति करने वाले छात्र संगठनों से आज़ादी चाहिए। इस तरह के कमेंट्स लगे हुए हैं। आगे की जानकारी भी हम आपको देते रहेंगे। फिलहाल, अ, peryar hostle और sabarmati hostle में बड़ी तोड़फोड़ की गई है जिसकी, अ, एसआईटी जांच भी कर रही है। अब यह देखना होगा कि जो, अ, जेएनयूएसयू मांग कर रहा है, खासकर, अ, उसके अध्यक्ष आइशी घोष मांग कर रही हैं कि वाइस चांसलर अपना इस्तीफा दे, इस मामले को संज्ञान लेते हुए वो उनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है, उस मामले पर वो अड़ी हुई हैं। अब देखना ये है कि क्या उनकी मांग पूरी होती है कि नहीं होती। रहेंगे कैमरामैन कोहिनूर चौधरी के साथ मैं शोभा अक्षर, देखते रहिए THESUNDAYPOST।